दो से विभाज्यता। दो का गुणज निम्नलिखित है। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस और इसी तरह आगे, जो कि सम संख्याएँ हैं। इनके इकाई के अंक दो, चार, छः, आठ, शून्य हैं। अतः हम कह सकते हैं कि यदि किसी संख्या का इकाई का अंक शून्य, दो, चार, छः, आठ हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होगी। अब हम इस नियम की जाँच करेंगे। इसके लिए कोई संख्या dot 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 C B A लीजिए। इसका विस्तारित रूप निम्नलिखित है। डॉट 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 धन सौ सी धन दस बी धन ए। यहाँ इकाई का अंक ए, दहाई का अंक बी तथा सैकड़े का अंक सी है। दस, सौ और इसी तरह से आगे की संख्याएँ दस से विभाज्य हैं, जो दो से भी विभाज्य हैं, अतः दस बी, सौ सी और इसी तरह से आगे की संख्याएँ भी दो से विभाज्य होंगे। अब यदि दी हुई संख्या दो से विभाज्य है तो ए को भी दो से विभाज्य होना चाहिए, लेकिन यह तभी संभव है जब ए बराबर शून्य, दो, चार, छः, आठ हो। नौ और तीन से विभाज्यता। आपने दस, पाँच व दो की विभाज्यता की जाँच के नियमों को देखा। क्या इनके नियमों में आपने कोई विशेष बात देखी? इनमें दी हुई संख्या के इकाई के अंकों के आधार पर ही इनकी विभाज्यता का निर्णय हो जाता है। नौ और तीन की विभाज्यता के नियम इनसे भिन्न हैं। कोई संख्या तीन हज़ार चार सौ उनतीस लीजिए। इसका विस्तारित रूप निम्नलिखित है। तीन गुणा एक हज़ार धन चार गुणा सौ धन दो गुणा दस धन नौ गुणा एक। इसे इस तरह से लिख सकते हैं। तीन गुणा कोष्ठक में नौ सौ निन्यानवे धन एक धन चार गुणा कोष्ठक में निन्यानवे धन एक धन दो गुणा कोष्ठक में नौ धन एक धन नौ गुणा एक बराबर तीन गुणा नौ सौ निन्यानवे धन चार गुणा निन्यानवे धन दो गुणा नौ धन कोष्ठक में तीन धन चार धन दो धन नौ।
बराबर नौ कोष्ठक में तीन गुणा एक सौ ग्यारह धन चार गुणा ग्यारह धन दो गुणा एक धन कोष्ठक में तीन धन चार धन दो धन नौ। हम देखते हैं कि दी गई संख्या नौ या तीन से तभी विभाज्य होगी जब कोष्ठक में तीन धन चार धन दो धन नौ संख्या क्रमशः नौ या तीन से विभाज्य हो। यहाँ तीन धन चार धन दो धन नौ बराबर अठारह, जो कि नौ व तीन दोनों से विभाज्य है। अब एक अन्य उदाहरण पर विचार कीजिए। संख्या तीन हज़ार पाँच सौ उन्यासी लीजिए, इसका विस्तारित रूप इस तरह से लिख सकते हैं। तीन गुणा एक हज़ार धन पाँच गुणा सौ धन सात गुणा दस धन नौ गुणा एक। इसे इस तरह से लिख सकते हैं। तीन गुणा कोष्ठक में नौ सौ निन्यानवे धन एक धन पाँच गुणा कोष्ठक में निन्यानवे धन एक धन सात गुणा कोष्ठक में नौ धन एक धन नौ गुणा एक बराबर तीन गुणा नौ सौ निन्यानवे धन पाँच गुणा निन्यानवे धन सात गुणा नौ धन कोष्ठक में तीन धन पाँच धन सात धन नौ। इसमें तीन धन पाँच धन सात धन नौ बराबर चौबीस है, जो नौ से विभाज्य नहीं है, किंतु तीन से विभाज्य है। यदि कोई संख्या ए बी सी डी है तो उसका विस्तारित रूप होगा एक हज़ार ए धन सौ बी धन दस सी धन डी बराबर नौ सौ निन्यानवे ए धन निन्यानवे बी धन नौ सी धन कोष्ठक में ए धन बी धन सी धन डी बराबर नौ कोष्ठक में एक सौ ग्यारह ए धन ग्यारह बी धन सी धन कोष्ठक में ए धन बी धन सी धन डी। नौ और तीन से विभाज्य। अतः नौ या तीन की विभाज्यता तभी संभव है जब उस चार अंक की संख्या के सभी अंकों का योग कोष्ठक में ए धन बी धन सी धन डी क्रमशः नौ या तीन से विभाज्य हो। पहला, एक संख्या नौ से विभाज्य होती है यदि इसके अंकों का योग नौ से विभाज्य हो। एक संख्या तीन से विभाज्य होती है यदि उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो।